जो ये अंदोलन हो रहा है दिल्ली में नहीं भारत के हर कोने कोने पर भारत के हर शेहर में हर कश्वे में ये अंदोलन स्वते नोजवानों ने जंडे उठाए हैं इसका कोई नेतरुत नहीं कर रहा है क्योंकि पिछले चार सालों में जितने अत्याचार हुए हैं मोधी सरकार के द्वारा और ऐसे इसके जो संचालक हैं भागवत जी उसने जो अपने कड़वे शब्दों में कई बार भारत के दलितों को ललका रहा है कई बार भारत के समिधान की परदले की बात की है अनन्त हैंग्डे जो इनका मेंबर पार्लेमेंट है उसने भारत के समिधान को वदलने की बात की है तो आप समझिए कि ये बाबा साथ बाबुजी अर्मान वरकासी राम जी के सपाई जग रहे हैं अपनी सोही हांके खोल रहे हैं इनके पात अवी उनने ना सामाजिक आजादी मिल पाई है ना आर्ठिक आजादी मिल पाई है सुरब कुछ आजादी राजनी तिक मिली थी वोई बोट का अधिकार जो बोट का देखार मिला था उस पर हमारे जो नेता आए हमारे जो लीडर आए उन्होंने हमारे कार्थ करताओं को हमारे समाज के नोजवानों को गिरिवी रखके अपनी जोटी से की है पहले डोल-गवार्सुथ पसुनारी यह संब तारन के अधिकारी तुलसिदाज जी न remote आ देखे यह 20 तारिकों जज़मेंट आया है यह जर्जमेंट उस्तम नायले के नायदीसों का नहीं है इसमें मरोवरती RSS और BJP की है अगर उनकी जर्जमेंट उसे कहते हैं जिसमें न्याय होता है जिसमें न्याय होता है जो हर एक के दिल की धड़कन कहती है न्याय हुआ है लेकिन आज देश का 40% दलित कि इसको न्याय नहीं कह रहा है तो न्याय नहीं हुआ यह को इनका और का 14 को इसके लिए सबसे जिम्मेदार को कोई हैं इसलिए उस ने जितने वाइदे किये जतने वाइदे कि यह इक वी वाइदा पूरा नहीं किया सिर्फ राजनिति के लिए प्राइम इनिस्टर बन गया आने वाला जियाज इस मोधी के प्राइम इनिस्टर चीप पर उंगलिया उठाएगा जब भी इस जी इसका नाम लिया जाएगा लोग इसके तरफ ठूकेंगे